विश्वे हिंदू परिश्यत ने इद गाहा की दुकानों का मलवा उठाने, महिला थाने की पास अवैर दर्गा हटानी, पॉलेथिन को बंद करने की मांग, अनिश्वित कालिन धरने की चेतावनी विश्वे हिंदू परिश्यत ने ग्यापन सौपा है, कारवाई ना होनी पर अनिश्वित कालिन धरने की चेतावनी भी दी है विश्वे हिंदू परिश्यत बजरंग दल ने आज नगरपाली का द्याक्ष्ट गैतर शर्मव कलेक्टर रविंद्र कुमार चौधरी को ग्यापन देती हुए बताया कि भूमी नमबर 274 और 726 स्थित इद कहा जासे शिपरी रोड पर इद कहा कमिटी द्वारा अवयत रूप से कबजा कर दुकान और बॉंडरिवॉल का दिर्मान किया जा रहा था जिसके शुकायत करने पर नगरपाली का प्रिशासन ने उन्हें तुड़वा दिया था जिनके मलबा आज जनान तक नहीं उठाया गया है जिससे आसपास के लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है वहीं विश्व हिंदु परिशद बजरंग दल ने दुकानों का मलबा उठाने की मांग की है साती महिला थाने के पास अवैत रूप से दरगहा बनी हुई है उससे हटाने की मांग भी की है बता दे कि अमबेटकर कॉलिनी स्टेडियम के पास जमाहर कॉलिनी लुधावाली कट्रा मोहला शेत्र में दिन में और आत्री तक निर्धारिते डैसीमल से द्ध्वनी लौड स्पीकर बजा कर द्ध्वनी प्रदूशन किया जा रहा है जिससे चात्राओ और बुजरुगो को परिशानियों का सामना करना पर रहा है शेवपुरी में पॉलतिन का प्रियोग बंद करने की मांग है जिससे आवारा जानवर खा कर बिमार ना पड़े इन सबी मांगों को पूरा नहीं होनी पर अनिशित का लिंधने की बाद भी विश्वे हिंदू परिशित के द्वार पिछले काभी समय से अवेद अथी किर्मन सास के भूमी पर किया जा रहा है इसका एक सबसे वड़ा मुद्दा जासी रोड़ पर इदगा के नाम पर जो इदगाय के लिए जो जमीन अवंटित की गई उससे अलग अटकर एक वेस कीमती भूमी पर कभजा किया गया इसको प एक अतिकर्मन और महला थाना फिलिस्ताना के पास में भी हुआ है तो आज नगरपाल का प्रिशावसन का ध्यान अकुषत कराना चांद देते कि ऐसे अतिकर्मन को ततकाल रोका जाए जहां पर कारवाई की गई है वहां से मलवे ततकाल हटाए जाए और उस भूमी को मुद प्योग भाट हो रहा है और उस पॉलितिन की ऊप्योग से हमारी गौम आता है उसको खालेती है और वो मर जाती है प्रशाथ उन्पर सांद काले उस मामले को अदरन बाले मामले पर भी ततकाल कर आए जाए और आपकी जो मांगे है वो पूरी नहीं हो दिए तो इसकिसे में कि अगर यह मांगें पूरी नहीं होती है तो हम 15 दिन बाद अनिस्सक्रालीन दाड़ना देंगें